इस बार अगर वर्दी चाहिए तो आपको बस इतना ही करना है। मैं हर बार बोल रहा हूँ, केवल आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने और कुछ भी नहीं करना है। देखिए, ये exam date 10 जनवरी 2023 के जो फर्स्ट सेकंड शिफ्ट में क्वेश्चन पूछे गए थे अनुपात समानुपात से, दो क्वेश्चन आपके सेकंड शिफ्ट में थे, दो क्वेश्चन ही फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए थे। तो वो किस तरह से हैं सारा कुछ मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ बेसिक। तो देखिए, सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि अगर A अनुपात B बराबर 2:3 है तो इसका सामान्य सा मतलब ये होता है कि A का मान है 2, है नहीं, मानते हैं कि A का मान है 2 और B का मान है 3। जो पहले लिखा है, यहाँ पर जो पहले लिखा है वो इसका मान होता है। यहाँ पर B का मान कितना लिखा है 2, यहाँ C का मान कितना लिखा है 3। अब हमको निकालना है A B C में अनुपात। तो अनुपात कैसे निकाला जाता है, आप सीधे से पहले ऐसे लिख लो A B और C, बस ऐसे लिख लो सीधे सीधे। अब A के नीचे क्या लिखोगे, A का मान कितना है 2, तो 2 लिख लो। B के नीचे कितना लिखोगे, B का मान है 3, तो 3 लिख लो। इसके बाद B का मान कितना है 2, यहाँ तो B का मान 3 दिखा रहा है और यहाँ दिखा रहा है B का मान 2, तो कैसे लिखेंगे, तब हम इसके नीचे लिखते हैं B का मान लिखेंगे 2। C का मान कितना है, C का मान है 3, तो C की जगह लिख देंगे 3। अब ये जो जगह बची, इसके नज़दीक में यानी पड़ोस में जो भी संख्या होगी उसी को इससे भर दोगे। तो यहाँ 3 लिखा है तो इसको यहाँ पर 3 लिख दो। इसके पड़ोस में कौन है, 2 है, तो 2 से भर दो। अब बस इनका आपस में सीधा सीधा खड़ा खड़ा ऐसे गुणा कर दो। तो देखो यहाँ 2 दूनी कितना हुआ, 4 हुआ, 3 दूनी कितना हुआ, 6 हुआ, और 3 तिया कितना हुआ, 9 हुआ। तो ये हमारा ए बी सी में अनुपात आ गया, यानी ए ये है, बी ये है, सी ये है। बात समझ में आ गई। अब देखो दूसरा कॉन्सेप्ट ये है कि मध्यानुपाती, तृतीयानुपाती या तीसरा अनुपात, चतुर्थानुपाती, या कहीं कहीं exam में आपको लिखा मिलेगा चौथा अनुपात, ये कैसे निकालते हैं। देखो मध्यानुपाती में हमेशा दो संख्याएं देता है, ए और बी मान लो दो संख्याएं। तृतीयानुपाती निकालने में भी हमेशा दो संख्याएं देगा, लेकिन जब चौथा अनुपात निकालना होगा तो आपको तीन संख्याएं देगा। देखो जब मध्यानुपाती निकालना हो तो कुछ ना करो, केवल दोनों संख्याओं का गुणा कर दो और उनका वर्गमूल निकाल दो, तो आपका मध्यानुपाती निकल आएगा। जब आपको तीसरा अनुपात यानी तृतीयानुपाती निकालना हो तो आप क्या करोगे कि दूसरी संख्या को दो बार गुणा करोगे और पहली संख्या से आप क्या करोगे, भाग कर दोगे। जब आपको चौथा अनुपात चतुर्थानुपाती निकालना हो तो अंत की दो संख्याओं का आप गुणा करोगे और पहली संख्या से भाग कर दोगे। तो ये तरीका है। अब जैसे हमने कहा कि 9 और 4, इनका आप क्या निकालें, इनका आप मध्यानुपाती निकालें और इनका आप तृतीयानुपाती निकालें। लेकिन चतुर्थानुपाती निकालने के लिए हम क्या कहेंगे कि आपको तीन संख्याएं देनी पड़ेंगी। तो हम आपसे कहेंगे कि 9, 4 और 3, इनका आप क्या निकालें, इनका आप चतुर्थानुपाती निकालें। ये सारी चीज़ें हमने आपसे पूछी। तो देखिए मध्यानुपाती के लिए हमने आपसे क्या बोला है कि आप दोनों संख्याओं का गुणा करके वर्गमूल कर दोगे तो आपका मध्यानुपाती निकल आएगा। तो देखिए 9 चौकों कितना हुआ 36, और 36 का वर्गमूल कितना होता है, 6 होता है। तो ये हो गया हमारा मध्यानुपाती।
9 और 4 4 का तृतीयानुपाती हम आपसे पूछें तो तृतीयानुपाती कैसे निकालते हैं? दूसरी संख्या को हम दो बार गुणा करते हैं और पहली संख्या से भाग कर देते हैं। तो 4 चौको 16/9 ये हमारा आ गया तृतीयानुपाती या तीसरा अनुपात यानी third proportion. चतुर्थानुपाती कैसे निकालते हैं? अंत की दो संख्याओं का हम गुणा कर देते हैं और पहली संख्या से भाग कर देते हैं। 4 तिया 12/9 ये हमारा चतुर्थानुपाती। बहुत आसान है याद करना। तृतीयानुपाती चतुर्थानुपाती में हमेशा अंत की संख्याओं का गुणा होता है, तो अंत में तो यहाँ पर केवल एक संख्या है तो हम इसी को दो बार गुणा करके और पहली संख्या से भाग कर देते हैं। तृतीयानुपाती चतुर्थानुपाती निकालने में हमेशा पहली संख्या से ही भाग किया जाता है। यहाँ पर देखिए ए से ही भाग हुआ, अंत की दो संख्याओं का गुणा हो गया। यहाँ पर तो दोनों ही संख्याओं का गुणा करके वर्गमूल निकाल दिया मध्यानुपाती में। तो बस इतना सा बेसिक है। अब देखिए क्वेश्चन किस तरह से पूछे गए हैं। देखिए जैसे ये क्वेश्चन था, लिखा हुआ है 7, 5 और 3 के चौथे समानुपात। तो सबसे पहले देखिए चौथा समानुपात कैसे निकालते हैं। हमने क्या कहा था अभी आपको कि चतुर्थानुपाती या चौथा अनुपात निकालने के लिए आपको तीन संख्याएं देगा। यहाँ पर देखिए तीन संख्याएं दी है ना, तो हम क्या करते हैं, अंत की दो संख्याओं का गुणा कर देते हैं और पहली संख्या से हम क्या करते हैं, भाग कर देते हैं। तो ये हमारा निकल आता है चौथा अनुपात। तो ये हमारा चौथा अनुपात कितना आएगा, 15/7 आ गया। ठीक है, ये हमारा चतुर्थ अनुपात आ गया। आगे क्वेश्चन में क्या कहा गया, कह रहा है 7 और 13 का तीसरा अनुपात निकालिए। तो 7 और 13 का तीसरा अनुपात कैसे निकालेंगे हम, दूसरी संख्या को दो बार गुणा करके हम पहली संख्या से भाग कर देते हैं। तो यहाँ पर हम निकाल लेंगे तो ये आ जाएगा 169/7। ये हमारा आ गया तीसरा अनुपात। कह रहा है कि चौथा अनुपात और तीसरा अनुपात के बीच क्या अनुपात है, तो देखिए चौथा अनुपात तो 15/7 था और जो तीसरा अनुपात था वो 169/7 था। इनमें अनुपात पूछ रहा है, तो देखिए नीचे ये 7 है, यहाँ भी 7 है, तो ये 7 से 7 कट गया, तो आंसर क्या आ गया 15:169, हमारा ए ऑप्शन सही हो गया। बात समझ में आ गई। अब इस क्वेश्चन को देखिए, लिखा हुआ है कि ए बी में 5 6 का अनुपात है, बी सी में 6 7 का अनुपात है, यहाँ पर ये हमसे पूछा गया। तो ये निकालने के लिए सबसे पहले हम ए बी सी में अनुपात निकाल लें। अगर ए बी सी में अनुपात निकाल लेंगे तो हमको ये पता चल जाएगा ए का मान क्या है, बी का मान क्या है, सी का मान क्या है। यहाँ पर रख देंगे, आंसर आ जाएगा। तो ए बी सी में अनुपात कैसे निकालते हैं, अभी हमने बताया कि ए का मान कितना है, 5 है, तो ए की जगह आप रख दो 5। बी का मान कितना है, 6 है, तो बी की जगह हम रख देंगे 6। यहाँ पर देखो बी की जगह कितना है, बी का मान 6 है, तो बी की जगह 6 रखा है, ठीक है, रखा रहने दो बी की जगह 6। और सी की जगह कितना है, 7 है, सी की जगह आप 7 रख दो। तो यहाँ तो सीधा सीधा आपको दिख रहा है ए का मान 5, बी का मान 6, सी का मान 7, यहाँ आपको कुछ गुणा भाग करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ जैसा क्वेश्चन दिया है यहाँ पर सारी वैल्यू पुट कर दो। ए का मान कितना रखना है हमको, 5, 5 रख दिया, प्लस लगाया। बी का मान कितना रखना है, बी का मान 6 रख देंगे, तो 6 5 कितना होगा बताइए, 11 हो जाएगा। अनुपात लगाया, अनुपात लगाया। बी का मान कितना रखेंगे, बी का मान हम 6 रखेंगे, हमने 6 रख दिया।
C का मान कितना रखना है, C का मान 7 रखना है, 7 6 कितना हो गया, 13 हो गया। यहाँ पर देखेंगे C का मान कितना है, C का मान 7 है, A का मान कितना है 5 है, तो 7 5 कितना हो गया, 12 हो गया। 11 13 12 का अनुपात हमारा ऑप्शन ए सही हो गया। अब देखिए जैसे ये क्वेश्चन लिखा है कि अंडर रूट 6, अंडर रूट 8 और अंडर रूट 21 का चतुर्थानुपाती ज्ञात कीजिए। तो चतुर्थानुपाती के लिए हमने आपको क्या सिखाया कि अंत की दो संख्याओं का आप गुणा कर दो और पहली संख्या से आप भाग कर दो। अंत की दो संख्याओं का गुणा कर दो। गुणा करने का तरीका रूट का क्या होता है जरा बताइए बेसिक से, हमने कई बार इस चीज़ को सिखाया हुआ है। क्या होता है कि रूट के गुणा करने का तरीका, आप सब कुछ रूट के अंदर ले लो और जो भी संख्याएं लिखी हैं बस ऐसे लिख दो, 8 गुणा 21 बटे 6। अब देखो जो कट रहा है उसे काटते चलो, 2 से इसको काट लेंगे, 2 3 6 और 2 से इसे काटेंगे 2 चौको 8। इसके बाद 3 से इसको काट लेंगे, 3 7 21। कितना आ गया अंदर, अंदर आ गया अंडर रूट 4 गुणे 7। 4 का वर्गमूल कितना होता है, 2 होता है, तो ये तो बाहर निकल आएगा, लेकिन 7 नहीं बाहर निकल पाएगा तो ये 7 अंदर ही रह जाएगा। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, 2 अंडर रूट 7, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। लिखा है 5x minus 2y अनुपात x minus 2y बराबर 9 अनुपात 17 है, तो 9x बटे 13y का मान क्या होगा। जब कभी ये माइनस प्लस ऐसे करके अनुपात दिया हो तो एक ये होता है त्रियक गुणा। त्रियक गुणा आप लोग समझते हैं, a बटे b बराबर अगर लिखा है 2 बटे 3 तो इसका इससे गुणा, इसका इससे गुणा, ये होता है त्रियक गुणा। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा है कि 5x minus 2y और अनुपात का मतलब बटा भी होता है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। जैसे अगर a अनुपात b लिखा है तो इसका मतलब है a बटा b, ठीक है। तो 5x minus 2y अनुपात का मतलब बटा और x minus 2y बराबर 9 अनुपात 17 का मतलब 9 बटे 17। अब क्या करेंगे हम इसमें तिरछा गुणा इसको कर देंगे, तो 17 का गुणा 5 में करेंगे तो 17 पचे कितना होगा 85x minus 17 दूनी कितना होगा 34y बराबर 9 का गुणा x में करेंगे तो 9x आ जाएगा और माइनस 9 का गुणा 2 में करेंगे तो 18y हमारा यहाँ पर आ जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए x x एक तरफ ले लेंगे, y y एक तरफ ले लेंगे, तो यहाँ पर देखिए 9x लिखा हुआ है और यहाँ कितना लिखा है 85x, तो ये 9x इधर आ जाएगा, 85x minus का 9x, x x एक तरफ ले लो, y y एक तरफ ले लो, बराबर ये 34y इधर माइनस में है तो उधर जाएगा तो किस में हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा 34y, और यहाँ माइनस 18y लिखा है, इसे आप ऐसे ही लिखा रहने दो। अब 85 में से 9 घटा दो, 15 में 9 जाएगा कितना बचेगा, 6 बचेगा, यहाँ 7 बचेगा तो 76x बराबर 14 में 8 जाएगा 6 बचेगा और यहाँ 2 बचेगा तो 2 में 1 जाएगा 1 बचेगा 16y। अब देखो फिर वही तिरछा गुणा जैसे करते हैं वैसे करना है, लेकिन यहाँ पर संख्या को एक तरफ ले जाओ और x y को एक तरफ ले आओ, क्यों, ताकि हमको x बटे y बराबर ऐसे कुछ मिलेगा तो x का मान मिल जाएगा, y का मान मिल जाएगा, बस हम रख देंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए x बटे y बराबर 16 ऊपर है तो 16 संख्या को बस नीचे लिया बटे 76 कर दिया। जो कट रहा है आप उसे काट लीजिए। देखिए यहाँ से अगर हम इसको किससे काट लें, 2 से काट लें तो 2 अट्ठे 16, इसे 2 से काटेंगे 2 3 6 और 2 अट्ठे 16। अभी भी 2 से कटेगा तो 2 चौको 8 और 2 1 कम 2 और 2 नहीं 18। तो x का मान कितना आ गया 4, y का मान कितना आ गया 19। बस यहाँ पर रख दो आप 9 गुणा x का मान कितना रख दें 4 और y का मान कितना रख दें 19, तो 13 गुणे 19 हो गया। तो 9 चौको कितना हो गया 36 हो गया और बटे यहाँ पर देखिए 13 का गुणा जब हम 19 में करेंगे तो 13 धाम 130, 13 नवैया 117, 130 117 कितना हो गया 247, कितना आ जाएगा 247। ये हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इस तरह से आपको क्वेश्चन करना है। उम्मीद करता हूँ कि आज के ये क्वेश्चन आपको सभी को समझ में आ गए होंगे। अगले वीडियो में हम इसी शिफ्ट के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।